हरे कृष्णा। आप सभी को आमलकी एकादशी की हार्दिक शुभकामनाएं। फाल्गुन मास के शुक्ल पक्ष में आने वाली आमलकी एकादशी की महिमा का वर्णन ब्रह्मांड पुराण में आता है। जैसे कि इसके नाम से ही हम समझ सकते हैं कि Amalaki यानी आंवला। कहते हैं कि आंवले को भगवान विष्णु ने आदि वृक्ष के रूप में प्रतिष्ठित किया है, इसलिए इस एकादशी के दिन आंवले के वृक्ष की पूजा करने का बहुत महत्व है। इस एकादशी से जुड़ी कथा इस प्रकार है कि एक बार राजा मानधाता वशिष्ठ मुनि से बोले, हे महान संत, मुझ पर कृपा करें और किसी ऐसे व्रत की कथा सुनाइए जिससे मेरा कल्याण हो जाए। तो इस पर वशिष्ठ मुनि ने उत्तर दिया कि हे राजन, मैं एक ऐसे व्रत का वर्णन कर रहा हूँ जो समस्त व्रतों में श्रेष्ठ और मोक्ष देने वाला व्रत है, और वो है आमलकी एकादशी का व्रत। सभी पापों को नष्ट करने वाले इस व्रत का फल एक हजार गौदान के फल के बराबर है। अब मैं आपसे एक पौराणिक कथा कहता हूं जिसे आप ध्यानपूर्वक सुने। एक राज्य हुआ करता था जिसका नाम था वैदिश। इस राज्य के सभी रहवासी हर क्षेत्र में संपन्न थे और आनंद पूर्वक एक दूसरे के साथ रहते थे। उस नगर में सदैव वेद ध्वनि गूंजा करती थी। इस राज्य की विशेषता ये थी कि यहाँ कोई भी व्यक्ति नास्तिक या दुराचारी नहीं था। राजा चैत्ररथ इस नगर का राजा था जो अत्यंत विद्वान तथा धार्मिक था। इस राजा के शासन में कोई भी व्यक्ति दरिद्र नहीं था। हर कोई निष्ठापूर्वक धर्म का पालन करता था। इस प्रकार सभी नगरवासी भगवान विष्णु की भक्ति करते थे और उनकी सेवा में अपना हर कार्य करते थे। सभी लोग एकादशी के व्रत का पालन किया करते थे। एक समय फाल्गुन मास के शुक्ल पक्ष की आमलकी एकादशी आई। राजा अपनी प्रजा के साथ मंदिर में जाकर पूर्ण कुंभ स्थापित करके धूप, दीप, नैवेद्य, पंचरत्न आदि से आंवले का पूजन करने लगे। रात के समय वहां एक शिकारी आया। वो महापापी और दुराचारी था और जीव हिंसा करके अपने कुटुंब का पालन किया करता था। भूख प्यास से अत्यंत व्याकुल होकर भोजन की तलाश में वो इस मंदिर तक आया। एक कोने में बैठकर वो भगवान विष्णु की कथा और एकादशी महात्म्य सुनने लगा। इस प्रकार उस शिकारी ने सारी रात भक्तों के साथ व्यतीत की। प्रातःकाल सभी लोग अपने अपने निवास पर चले गए। ये देख वो शिकारी भी अपने घर की ओर चल पड़ा और कुछ समय बाद अचानक उसकी मृत्यु हो गई। उसके हिंसक कार्यों की वजह से वैसे तो वो नर्क जाने योग्य था, लेकिन उस दिन आमलकी एकादशी का व्रत करने के प्रभाव से उसका अगला जन्म राजा विद्वत के यहाँ हुआ।
उसका नाम वसुरथ रखा गया। जिस राज्य में उसका जन्म हुआ वो धन धान्य से संपन्न था। बड़ा होकर राजा वसुरथ एक सुंदर, शक्तिशाली, कर्मवीर और करुणामय राजा बना। इसके साथ ही वो भगवान विष्णु का बहुत बड़ा भक्त था। वो अपनी प्रजा का समान भाव से पालन करता था। एक बार वो राजा शिकार करने वन में गया। अचानक वन में वो रास्ता भटक गया और थक हार कर एक वृक्ष के नीचे सो गया। कुछ समय बाद डाकू वहां आए और राजा को अकेला देखकर उसकी ओर उसे मारने के इरादे से दौड़े। वो डाकू कहने लगे, इस राजा ने हमारे माता-पिता, हमारे कई परिजनों का वध किया है और हमें राज्य से निकाल दिया है। आज हमें इसे मारकर अपना अपमान का बदला लेना चाहिए। लेकिन उसी समय राजा के शरीर से एक दिव्य देवी प्रकट हुई और देखते ही देखते उसने इन सभी डाकुओं का नाश कर दिया। जब राजा जागे तो वे सोचने लगे कि इतने सारे डाकुओं को किसने मारा है, इस वन में मेरा कौन सा हितैषी रहता है। तभी एक आकाशवाणी के माध्यम से उन्हें ज्ञात हुआ कि उनकी रक्षा स्वयं भगवान विष्णु ने की थी। ये सुनकर भगवान के प्रति राजा का प्रेम कई गुना अधिक बढ़ गया। भगवान का हृदयपूर्वक धन्यवाद व्यक्त करके राजा अपने नगर लौटकर सुख समृद्धि से वापस राज्य करने लगे। जीवन के अंत में उन्हें वैकुंठ धाम भी प्राप्त हुआ। इस प्रकार वशिष्ठ मुनि ने राजा मानधाता से कहा कि जो कोई भी इस अति पवित्र आमलकी एकादशी के व्रत का पालन करता है उसे निसंदेह वैकुंठ की प्राप्ति होती है। देखा जाए तो एकादशी व्रत का पालन करना बहुत ही सरल है। इस दिन हमें भक्ति के अनुकूल सारी चीजें निष्ठापूर्वक अधिक से अधिक करनी चाहिए, जैसे हरि कथा का श्रवण, हरि नाम संकीर्तन, जप करना, रात भर जागरण करना और ऐसी चीजें या आदतें जो भक्ति के प्रतिकूल हो, जैसे अत्यधिक सोना, व्यर्थ की बातें करना, इनसे दूर रहना चाहिए, क्योंकि इनसे हमारी चेतना दूषित हो सकती है। तो शरीर को अपनी खुराक के साथ-साथ अपनी आत्मा को भी उसकी खुराक देना न भूलें। धन्यवाद। हरे कृष्णा।
ऐसे ही और भक्तिमय कार्यक्रमों के लिए देखिए हरे कृष्णा टेलीविजन और इसे प्राप्त करने के लिए आप अपने केबल अथवा डीटीएच ऑपरेटर से संपर्क करें तथा और अधिक जानकारी के लिए आज ही डायल करें seven triple six eight three nine eight three nine.